जय हिंद दोस्तों। दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए वृत्त से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न लेकर के आया हूं और अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा। तो चलिए देर ना करते हुए हम शुरू करते हैं। तो देखिए पहला प्रश्न दोस्तों, पहला प्रश्न आपका, एक वृत्त की त्रिज्या 10 सेंटीमीटर है तथा इस वृत्त की एक जीवा की लंबाई 12 सेंटीमीटर है, इस जीवा की केंद्र से दूरी कितनी है? सिंपल सा प्रश्न दोस्तों। लेकिन मैं आप लोगों से मेरा रिक्वेस्ट है, अगर आप इसके पहले जो मैं फार्मूले का वीडियो डाला हूं अगर नहीं देखे होंगे तो उसके देख ले, ताकि आपको समझ में आए कि ये त्रिज्या किसे कहते हैं और जीवा किसे कहते हैं। और ये नहीं समझ में आएगा तो आपसे प्रश्न नहीं बनेगा दोस्तों, इसलिए उसको जरूर देख लें। अब देखिए दोस्तों, ये त्रिज्या 10 सेंटीमीटर है और वृत्त की जीवा की लंबाई 12 सेंटीमीटर है। तो जीवा यहां से यहां हम लेते हैं एक ए बी, ठीक है, जीवा की लंबाई ए बी ये 12 सेंटीमीटर कितना है, इसको हम बता यहां से इंडिकेट कर रहे हैं 12 सेंटीमीटर, ये हो गया दोस्तों। और त्रिज्या है 10 सेंटीमीटर, तो त्रिज्या जब भी बनता तो केंद्र से परिधि तक की दूरी को त्रिज्या कहते हैं। अब यहां से केंद्र से परिधि तक मिला दिए, ये जीवा हो गया दोस्तों। ये कितना है तो 10 सेंटीमीटर और ये कितना है 12 सेंटीमीटर, ये जीवा हो गया दोस्तों। अब जो है बोल रहा है इस जीवा के की केंद्र से दूरी कितनी है। ये जो जीवा हम खींचे दोस्तों, ये ए बी, ये बोला केंद्र से कितनी दूरी है, तो दूरी अब यहां से हम एक लाइन खींचेंगे, ठीक है, ये हम लाइन खींच दिए। अब आप केयर कीजिएगा, ये ओ मान लीजिए, ठीक है। अब ये जो है दोस्तों इसको हम मान लेते हैं एल मान लेते हैं, क्या मान लेते हैं देखिए, ये जो है दोस्तों इसको हम एल मान लेते हैं। चलिए अब यहां जो है दोस्तों, अब देखिए ये ध्यान दीजिएगा, ये बन रहा होगा 90 डिग्री, कितना बन रहा है 90 डिग्री। आज समकोण त्रिभुज बन जा रहा है दोस्तों इसके अंदर, ठीक है। अब देखिए ये 90 डिग्री के सामने क्या होता है, कर्ण कहलाता है। ये भुजा जो है सो हमारा कर्ण बन गया, क्या बन गया कर्ण। अब ये क्या बन गया तो आधार बन गया, आधार बन गया दोस्तों। तो अब ये क्या हो जाएगा तो लंब हो जाएगा। अब इसकी दूरी हमको पता नहीं है। अब ये 12 जो है 12 सेंटीमीटर यहां से यहां तक है, जो ये देखिए यहां पर लिखा हूं मैं, तो आधा छह इधर होगा और आधा छह इधर होगा, ठीक है। तो हमारा देखिए आधार कितना हो गया यहां से यहां 6 सेंटीमीटर, ये कर्ण कितना हो गया तो 10 सेंटीमीटर। तो हमसे घट रहा है क्या दोस्तों तो लंब, इसको हम एक्स मान लेते हैं। चलिए अब लंब बराबर हम निकालते हैं, तो लंब देखिए दोस्तों, लंब का एक फॉर्मूला होता है, लंब बराबर कर्ण का स्क्वायर माइनस आधार का स्क्वायर।
आप लोग सभी को जानते होंगे दोस्तों ये फार्मूला। और अंडर रूट होता है, ये क्या होता है, अंडर रूट। अब देखिए कर्ण हमारा कितना है तो 10 सेंटीमीटर माइनस ये कितना है आधार तो 6 सेंटीमीटर। अब अंडर रूट कर दीजिए। अब ये आया हमारा दस दही सौ और ये आया छः छः छत्तीस। अब इसको घटा दीजिए दोस्तों, अगर हम घटाते हैं तो आ जाएगा चौसठ, और चौसठ का वर्गमूल निकालेंगे जब हम, कितना आ जाएगा आठ, आठ सेंटीमीटर दोस्तों। ठीक है, तो ये हमारा जो है सो ये x बराबर कितना आ गया दोस्तों, ये x जो लंब माने है तो ये कितना आ गया, तो ये हमारा आठ सेंटीमीटर आ गया दोस्तों। तो यही हमारा आंसर हो गया। तो सही आंसर क्या हुआ दोस्तों, तो डी नंबर हुआ। चलिए मुझे उम्मीद है दोस्तों मैं जो इसमें समझाया आप लोग को अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। अगर समझ में नहीं आया होगा तो आप लोग कमेंट जरूर करें और पीडीएफ मैं टेलीग्राम पर डाल दूंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। ये हमारा आंसर आठ सेंटीमीटर। चलिए देखिए दोस्तों दूसरा नंबर प्रश्न करा है, एक वृत्त की त्रिज्या सत्रह सेंटीमीटर है। ये वृत्त बनाया हुआ है दोस्तों, थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा बनता है, गोल तो बनता नहीं है हमसे। चलिए एक वृत्त की त्रिज्या सत्रह सेंटीमीटर है तथा इस वृत्त के केंद्र से एक जीवा की लंबवत दूरी आठ सेंटीमीटर है। इस वृत्त के केंद्र से एक जीवा की लंबवत दूरी आठ सेंटीमीटर है। इस जीवा की लंबाई कितनी है, जीवा की लंबाई कितनी है सो पूछ रहा है दोस्तों। ठीक है, अब क्या करते हैं, एक जीवा मानते हैं हम, ए ए बी, ये मान लीजिए दोस्तों, ये जीवा हो गया। अब बोल रहा है एक वृत्त की त्रिज्या सत्रह सेंटीमीटर है और त्रिज्या जब भी बनता है केंद्र से परिधि तक की दूरी को ये त्रिज्या कहते हैं। क्या कहते हैं, त्रिज्या। ये हमारा सत्रह सेंटीमीटर है दोस्तों, सत्रह सेंटीमीटर। अब जो है वो दोस्तों तथा इस वृत्त के केंद्र से एक जीवा की लंबवत दूरी आठ सेंटीमीटर है। इस जीवा की लंबाई कितनी है, वृत्त के केंद्र से जीवा की लंबाई। चलिए ये यहां से यहां दोस्तों, ठीक है, वृत्त के केंद्र से, केंद्र तो हमारा ये है, ठीक है, ये केंद्र है, केंद्र से जीवा की लंबवत दूरी आठ सेंटीमीटर है, ये हमारा आठ सेंटीमीटर है। ठीक है, अब हमसे पूछ रहा है क्या, इस जीवा की लंबाई यानी ए से बी तक की लंबाई पूछ रहा है दोस्तों। इसका नाम दे दीजिए, चलिए इसका ओ नाम दे दीजिए, ए है ये बी है, इसका एल दे देते हैं। ठीक है, चलिए अब देखिए ये हमारा नब्बे डिग्री बन गया। क्या बन गया दोस्तों, नब्बे डिग्री। तो नब्बे डिग्री के सामने वाला जो भुजा होती है वो कर्ण होता है। क्या होता है, तो ये हमारा जो है सो कर्ण हो गया। क्या हो गया दोस्तों, तो कर्ण हो गया। उसके बाद क्या है दोस्तों, ये वाला कौन सी भुजा है, तो ये लंब हो गया।
लंब हो गया। तो ये हमारा जो है हाफ जो है ये क्या बन गया, आधार बन गया। ठीक है, अब देखिए इसमें आप जो है कर्ण तो है सत्रह सेंटीमीटर, लंब भी है आठ सेंटीमीटर, तो घट रहा क्या रहा है, तो आधार घट रहा है। तो आधार बराबर क्या होता है दोस्तों, आधार बराबर कर्ण का स्क्वायर माइनस लंब का स्क्वायर अंडर रूट, ये फॉर्मूला होता है दोस्तों। अब कर्ण कितना है तो सत्रह सेंटीमीटर, सत्रह सेंटीमीटर माइनस लंब कितना है तो आठ सेंटीमीटर। अब अंडर रूट कर दीजिए और निकालिए, सत्रह का स्क्वायर करेंगे तो दो सौ नवासी और आठ का स्क्वायर है थर्टी चौंसठ, ये अंडर रूट दोस्तों। अब दो सौ नवासी में चौंसठ को घटा दीजिए, जब घटाएंगे तो दो सौ पच्चीस आएगा और दो सौ पच्चीस का वर्गमूल निकालेंगे तो कितना आएगा, पंद्रह आएगा दोस्तों। ठीक है, लेकिन अभी आपका आंसर नहीं आया दोस्तों, ये पंद्रह आया है सिर्फ ये वाला भाग, ए से एल तक, ए से एल तक की दूरी आया है ए से पंद्रह सेंटीमीटर। ठीक है, लेकिन यहाँ ये पूछ रहा है कि इस जीवा की लंबाई कितनी है, तो जीवा ए से बी तक है, कहाँ है, ए से बी तक, तो आधा हो गया पंद्रह सेंटीमीटर। ठीक है, ए से एल तक, तो एल से बी तक, तो यहाँ कर दीजिए डायरेक्ट पंद्रह गुने दो बराबर तीस सेंटीमीटर, यही हमारा आंसर आ जाएगा दोस्तों। तो सही आंसर क्या हो गया, तो सी नंबर हुआ दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। देखिए तीसरे नंबर प्रश्न दोस्तों, देखिए दोस्तों तीसरा नंबर प्रश्न है, एक वृत्त के केंद्र से 12 सेंटीमीटर, केंद्र यहाँ होता है, जब भी होता है बीच में होता है केंद्र, ठीक है, केंद्र से 12 सेंटीमीटर की दूरी पर 32 सेंटीमीटर लंबी जीवा खींची गई। कितनी खींची गई, 32 सेंटीमीटर। यहां से एक हम जीवा खींचते हैं, ठीक है, ए से यहां नाम दे दे रहे हैं ए बी, ठीक है, बत्तीस सेंटीमीटर खींची गई। इस वृत्त की त्रिज्या कितनी, त्रिज्या पूछ रहा है दोस्तों, ठीक है। चलिए दोस्तों थोड़ा सा मैं क्लियर करना चाह रहा हूं। देखिए त्रिज्या किसे कहते हैं, केंद्र से परिधि तक की दूरी। ये हमारा जो है ना, ये गोल वाला घेरा जो पूरा है, ये गोल वाला घेरा जो है दोस्तों, ये परिधि कहलाता है, केंद्र या कहलाता है। तो केंद्र से परिधि तक की दूरी को त्रिज्या कहते हैं। क्या कहते हैं, त्रिज्या। और जीवा किसे कहते हैं, परिधि के किसी दो बिंदु को मिलाने वाली रेखा। ये परिधि गोल सब, ये चक्र जो है दोस्तों, इसे परिधि कहते हैं। तो किसी दो बिंदु को मिलाने वाली रेखा को जीवा कहते हैं, ठीक है। देखिए ए से बी तक मिल रहा है। चलिए अब सबको समझ में आ गया होगा दोस्तों।
अब देखिए बोला एक वृत्त के केंद्र से 12 सेंटीमीटर, केंद्र से 12 सेंटीमीटर की दूरी, यहां से यहां है सो कितना है, 12 सेंटीमीटर दूरी है दोस्तों। ये हमारा हो गया 12 सेंटीमीटर। और बोल रहा है एक वृत्त के केंद्र से 12 सेंटीमीटर की दूरी पर, हाँ 12 सेंटीमीटर की दूरी पर 32 सेंटीमीटर लंबी जीवा खींची गई। ये जीवा जो है दोस्तों ए से बी तक, इसकी लंबाई कितनी है, तो इसकी लंबाई यहां से टोटल जो है सो 32 सेंटीमीटर है। और जब 32 सेंटीमीटर दोस्तों, इसका नाम देखिए दे देते ओ दे दिए, इसका एल नाम दे दिए दोस्तों, ठीक है। तो 32 सेंटीमीटर लंबी जीवा खींची गई, तो इस वृत्त की त्रिज्या कितनी है, तो त्रिज्या किसे कहते हैं, तो केंद्र से परिधि तक की दूरी, तो ये केंद्र से परिधि तक की दूरी हम खींचे दोस्तों। अब हम यहाँ एल मान लिए, ये ए से बी तक जो है 32 सेंटीमीटर है, तो ये हमारा 16 हो जाएगा और ये हमारा 16 हो जाएगा। चलिए इतना समझ में आ गया, ये 16 सेंटीमीटर, ये 16 सेंटीमीटर, आधा हम तो अभी आधा ले रहे हैं एल से बी तक, ये 16 हो गया और ए केंद्र से जीवा तक की दूरी 12 सेंटीमीटर है, ठीक है, सेंटीमीटर नहीं लिख रहा हूं दोस्तों। तो ये हमारा 90 डिग्री बन जाएगा और 90 डिग्री बन जाएगा तो ये हमारा क्या हो जाएगा, कर्ण हो जाएगा, ठीक है, नीचे वाला आधार हो जाएगा और ये लंब हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। तो इसमें घट क्या रहा है, देखिए आधार तो नीचे है 16 सेंटीमीटर, लंब भी है 12 सेंटीमीटर, तो घट क्या रहा है, कर्ण। यहां पूछ रहा है इस वृत्त की त्रिज्या कितनी है, तो ये त्रिज्या है, केंद्र से परिधि तक की दूरी ये त्रिज्या है, तो इसकी दूरी पूछ रहा है दोस्तों, यानी कर्ण की दूरी पूछ रहा है। तो कर्ण बराबर, कर्ण बराबर होता है लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर, ये हो गया दोस्तों। अब लंब हमारा कितना है, तो 12 सेंटीमीटर प्लस, ओ सॉरी 12 का स्क्वायर प्लस आधार कितना है, तो 16 का, 16 का स्क्वायर कर दीजिए, ये अंडर रूट कर दीजिए। अब देखिए बारह बारह एक सौ चौवालीस प्लस सोलह सोलह कितना होता है, तो दो सौ नवासी होता है दोस्तों, ठीक है, 289 यही ना होता है दोस्तों। ओ सॉरी, ये, ये देखिए दोस्तों थोड़ा सा मिस्टेक कर गया मैं, ये जो है दो सौ नवासी नहीं होता है, दो सौ छप्पन होता है। तो बोलते बोलते मुंह में पहला बात याद आ गया, दो सौ छप्पन होता है। अब इसका अंडर रूट कीजिए, अब इसको जोड़ दीजिए दोस्तों, अगर इसको जोड़ते हैं तो छः चार दस, पाँच चार नौ एक दस, एक हाथ में दो एक तीन एक चार, और इसका वर्ग कर दीजिए। अब जब इसका वर्गमूल लेंगे 400 का तो ये 20 आएगा। कितना आएगा दोस्तों? तो 20। तो कर्ण हमारा कितना हो गया? तो 20 सेंटीमीटर। ठीक है, तो यही हमारा आंसर हो गया। यही हमसे पूछ रहा था दोस्तों, ये केंद्र से परिधि तक की दूरी यानी त्रिज्या की दूरी यानी कर्ण की दूरी, तो ये कितना आया दोस्तों? तो 20 सेंटीमीटर। यही हमारा आंसर हो गया। सही आंसर क्या हुआ? तो ए नंबर हुआ दोस्तों। अगर किन्हीं को समझने में प्रॉब्लम हो तो टेलीग्राम ज्वाइन कर ले और वहाँ क्वेश्चन सेंड करें कि सर हमको ये क्वेश्चन समझ में नहीं आया। चलिए आगे बढ़ते हैं। और अगर आप लोग कहिएगा तो एक क्लास रखूंगा दोस्तों लाइव, जिसमें आप लोग अपना सारा प्रश्न मेरे व्हाट्सएप पे डालिएगा, मैं कोशिश करूंगा उसका एक वीडियो बना देने का। अगर वैसा अगर लोग आप लोग चाहते होंगे कि अपना अपना सोल्यूशन चाहिए कि ये प्रश्न नहीं बन रहा है तो कमेंट कीजिएगा। चलिए अब चौथे प्रश्न को देखते हैं दोस्तों। चौथा प्रश्न है आपका, दी गई आकृति में, एक मिनट, दी गई आकृति में एक वृत्त का केंद्र ओ है। देखिए यहाँ पे ये केंद्र है जिसको हम लोग ए ओ माने, तथा सी डी वृत्त का व्यास है। सी डी ये जो है दोस्तों, ये लंबा वाला भाग यहां से यहां तक केंद्र से, एक मिनट इसको भी क्लियर कर दे रहा हूं कि ये व्यास किसे कहते हैं। केंद्र से परिधि, इसको मैं बताया था दोस्तों, वृत्त के केंद्र से गुजरने वाले जीवा व्यास कहलाती है। वृत्त के केंद्र से गुजरने वाली जीवा व्यास कहलाती है। ठीक है, अब ये जो है यहां लिख रहा है केंद्र ओ है तथा सी डी वृत्त का व्यास है। सी डी ये हमारा लंबा वाला भाग जो है सो क्या है, व्यास है। ए बी वृत्त की एक जीवा है, ए बी ये जो है ए बी सो वृत्त की जीवा है जो 12 सेंटीमीटर लंबी है। पूरा अगर 12 सेंटीमीटर है तो 6 ये होगा और 6 ये होगा दोस्तों। ठीक है, यदि सी ई 2 सेंटीमीटर है, सी ई कहाँ है, सी ई देखिए सी ई 2 सेंटीमीटर है, कितना है, तो ये हमारा 2 सेंटीमीटर दोस्तों, 2 सेंटीमीटर। ठीक है, हो तो वृत्त की त्रिज्या कितनी है, वृत्त की त्रिज्या ये हमारा जो ये आया है दोस्तों ये त्रिज्या है, क्या है, वृत्त की ये त्रिज्या है। ठीक है, तो इसकी दूरी पूछ रहा है दोस्तों। ठीक है, अब ध्यान दीजिएगा तो दोस्तों देखिए, जब हमारा जो है ए ई छः है, कितना है, ए ई छः है, जब ए ई बराबर छः सेंटीमीटर, कितना है, छः सेंटीमीटर, तो A E plus E C, A E plus E C, ये वाला भाग दोस्तों ई सी, ठीक है। तो ए ई कितना है, तो ए ई हमारा जो है, एक मिनट दोस्तों, कितना था ये, छः, छः, ये हमारा ए ई छः हो गया दोस्तों, प्लस ये दो हो गया, ई सी बराबर आठ हो गया दोस्तों। तो ये हमारा आ गया आठ सेंटीमीटर, ठीक है, छः हो गया, आठ हो गया। अब अगर आप ट्रिपलेट यूज करते हैं, अगर ट्रिपलेट यूज करते हैं तो ट्रिपलेट अगर यूज करते हैं तो छः आठ दस ये होता है दोस्तों, ठीक है। तो ये छः आ गया, ये आठ आ गया, तो ये दस ऑटोमेटिक आप लिख सकते हैं दोस्तों। न तो अगर लंबा करके निकालिएगा तो लंबा करके भी निकल जाएगा, यानी ये कर्ण हमारा हो जाएगा, ये नब्बे डिग्री है दोस्तों, ठीक है। तो नब्बे डिग्री के सामने क्या होता है, कर्ण होता है। तो ये तो मैं आप लोग को ट्रिपलेट से बताया दोस्तों कि ये छः हो गया ए ई और ओ ई जो है सो आठ हो गया, ठीक है, और ये दस हो जाएगा। अगर आपको ट्रिपलेट याद रहेगा तो, क्योंकि छः यहाँ दिया हुआ है आधार, ये है लंब आ गया आठ तो कर्ण हो गया दस। लेकिन अगर ट्रिपलेट याद ना रहे रहे तो क्या कीजिएगा, कर्ण निकालिएगा। तो कर्ण बराबर, कर्ण बराबर क्या होता है, लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर का अंडर रूट, यही होता है दोस्तों। अब क्या कीजिए, यहाँ लंब हमारा कितना हो गया, तो आठ हो गया, आठ का स्क्वायर, ये हो गया आधार हमारा छह का स्क्वायर अंडर रूट, ये हो गया चौसठ और ये हो गया छत्तीस। अगर इसको आप हम जोड़ देते हैं तो हमारा आ जाएगा दोस्तों एक सौ, और एक सौ का वर्गमूल निकालेंगे तो दस आ जाएगा। ये हमारा आंसर हो गया। ये हमसे पूछ रहा था दोस्तों वृत्त की त्रिज्या, तो वृत्त की त्रिज्या कौन है, तो केंद्र से परिधि तक की दूरी, ये वाला भाग दोस्तों, ठीक है, तो ये दस आ गया। लेकिन अगर आपको ट्रिपलेट याद रहता है तो ये इतना लंबा बनाने की जरूरत नहीं है। तो सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, तो दस सेंटीमीटर। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। अब देखिए पांचवें नंबर प्रश्न दोस्तों। तो देखिए दोस्तों क्या है पांचवा प्रश्न, दी गई आकृति में वृत्त का केंद्र ओ है, BOC वृत्त का व्यास है तथा AB बराबर AC। वृत्त का केंद्र ओ है, ये केंद्र है दोस्तों, ठीक है। BOC वृत्त का व्यास है, B BOC वृत्त का व्यास है, BOC ये वाला जो है व्यास है, ठीक है, तथा AB बराबर AC, यानी AB ये जो है दोस्तों ये और AC ये दोनों बराबर है, ठीक है। अब हम आप लोगों को बताए थे दोस्तों, अगर इसीलिए मैं बोला कि पिछला जो है सो वीडियो देख लीजिए। किसी अर्धवृत्त में बना कोण 90 डिग्री होता है। किसी नोट नोट कर नोट कर लीजिएगा इसको, किसी, फिर से लिख दे रहा हूं, किसी अर्धवृत्त में अर्धवृत्त में बना कोण बना कोण 90 डिग्री का होता है। कितना होता है? 90 डिग्री का होता है होता है। यानी ये कोण जो बन रहा है दोस्तों, ये हमारा जो बन रहा है ये 90 डिग्री बनेगा दोस्तों। कितना बनेगा? तो 90 डिग्री बनेगा। और किसी भी त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना होता है? 180 डिग्री। त्रिभुज के तीनों कोणों का योग का योग 180 डिग्री होता है दोस्तों। कितना होता है? 180 डिग्री। चलिए ये चीज जानकारी आपको होनी चाहिए। अब कोण जो है A B C, A B C यानी कोण ए बी सी, ये कोण दोस्तों, ठीक है, ए बी सी प्लस कोण ए सी बी, ए सी बी यानी ए सी बी यानी ये वाला कोण दोस्तों, ठीक है, बराबर 90 डिग्री। अब 90 डिग्री कैसे होगा सो देखिए दोस्तों, मैं तो 90 डिग्री लिख दिया। देखिए तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है। जब हमारा यहाँ 90 डिग्री है, ठीक है, तो ये दोनों जोड़ेंगे तब नब्बे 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 डिग्री हो जाएगा। 90 दोनों को जोड़े तो 90 और ये 90 यानी 180 डिग्री, तब तब ना हुआ तीनों कोणों का योग 180 डिग्री, ठीक है। तो ये दोनों कोण मिलकर के, ये कोण और ये कोण मिलकर के 90 डिग्री, तो 90 डिग्री दोनों कोण मिलकर के, और ये कोण हमारा पहले से 90 डिग्री, तो 180 डिग्री हो गया। यानी त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है, तो ये दोनों कोण कितना होगा? नब्बे नब्बे डिग्री होगा। ये तो 90 डिग्री ऑलरेडी पहले से है, ठीक है। तो हमसे पूछ रहा है दोस्तों BOC वृत्त व्यास है तथा ABC है, तो कोण ABC बराबर, कोण ABC यानी ये कोण बराबर है, ठीक है। थोड़ा सा क्लियर करते हैं ताकि अच्छे तरह से समझ में आवे आप लोग को।
तो हमसे पूछ रहा कौन दोस्तों, कोण ए बी सी, यानी ये वाला कोण बदले पूछ रहा है दोस्तों। तो ये 90 डिग्री पहले से है और त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री, तो ये दोनों कोण मिल करके 90 डिग्री हो गया, तब ना 90 ये वाला और 90 इधर, तो 180 डिग्री हो जाएगा ना। 90 प्लस 90 बराबर 180 डिग्री, त्रिभुज के तीनों कोणों का योग, तो ये 90 पहले से। अब देखिए तो इसके बारे में पूछ रहा है, तो ये दोनों मिल करके 90 है, तो आप ऐसे लिखिए कोण, कोण ए बी सी बराबर नब्बे बटा दो, क्योंकि ए एक ये कोण हो गया, एक ये कोण, तो दो से भागा दे दीजिए, काट दीजिएगा तो कितना आ जाएगा दोस्तों, तो 45 डिग्री, यही हमारा आंसर हो गया दोस्तों। तो सही आंसर क्या हो गया, तो बी नंबर हुआ दोस्तों। चलिए मुझे उम्मीद है आप लोग का क्लियर हो गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। अब देखिए छठे नंबर प्रश्न दोस्तों, छठा नंबर प्रश्न क्या रहा है आपसे, थोड़ा सा अभी टाइम पर वीडियो ला नहीं पाता हूँ दोस्तों, ठीक है, कुछ कारणवश, लेकिन आऊँगा टाइम पर आऊँगा, थोड़ा सा अभी आप लोग मैनेज कीजिए। दी गई आकृति में वृत्त का केंद्र ओ है, ठीक है, ये ओ जो है केंद्र है, ठीक है, ये ए बी तथा सी डी इसकी दो बराबर जीवाएं हैं, ए बी तथा सी डी, ए बी तथा सी डी ये जीवा है दोस्तों। यदि कोण ए ओ बी 70 है, कोण ए ओ बी यानी ए कोण जो है सो 70 है, कितना है तो 70 है, तो कोण सी ओ डी का मान कितना होगा, तो सी ओ डी का मान क्या होगा। तो दोस्तों आप लोग को एक बात हम बताए थे, देखिए थोड़ा सा इसको क्लियर कर देते हैं, उसके बाद आप लोग को समझाते हैं। देखिए दोस्तों क्या है, अगर इस तरह से कोई दो रेखा एक दूसरे को काटे ए बी सी डी, तो अगर ये 70 डिग्री है, कितना 70 डिग्री, तो सम्मुख कोण समान होता है, ये इसका सम्मुख कोण है तो ये, ये भी 70 डिग्री होगा। अगर ये हमारा जो है सो 90 डिग्री आया बनता है तो ये इसका सम्मुख कोण ये वाला बन जाएगा, तो ये भी 90 डिग्री बनेगा। ये चीज हम पिछला वीडियो में समझाए दोस्तों, ठीक है। तो कोण ए ओ बी, ए ओ बी ये 70 डिग्री है और हमसे पूछ रहा है सी ओ डी, यानी सी ओ डी ये वाला पूछ रहा है, सी ओ डी ये पूछ रहा है दोस्तों। तो सम्मुख कोण समान होता है, क्या होता है सम्मुख कोण, किसी भी त्रिभुज का सम्मुख कोण, सम्मुख कोण समान होता है, ये नोट कीजिएगा आप लोग, ठीक है। तो ये जब 70 डिग्री है तो ये भी हमारा 70 डिग्री हो जाएगा दोस्तों, कितना हो जाएगा 70 डिग्री, यही हमारा आंसर हो गया। तो सही आंसर क्या हुआ दोस्तों, तो ए नंबर हुआ। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। अब देखिए सातवें नंबर प्रश्न दोस्तों, सातवां नंबर प्रश्न कह रहा है, दी गई आकृति में वृत्त का केंद्र ओ है, यदि कोण ओ ए बी पैंतीस डिग्री, ओ ओ ए बी, ठीक है, ये हमारा पैंतीस डिग्री है, तथा सी वृत्त पर कोई बिंदु लिया गया हो, सी वृत्त पर कोई बिंदु लिया गया हो ये, तो कोण ए सी बी क्या होगा? कोण ए सी बी यानी ये वाला कोण दोस्तों, कौन वाला? ये वाला, ठीक है, ए सी बी क्या होगा? चलिए देखिए दोस्तों, हमसे क्या पूछ रहा है, इसका मान पूछ रहा है दोस्तों, ठीक है। अब थोड़ा सा समझिए दोस्तों, कोण ओ ए बी, कोण ओ ए बी बराबर 35 डिग्री, कितना है? 35 डिग्री। तो हम जानते हैं दोस्तों कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है। तो ये जो है त्रिभुज हम ये मान रहे ए ओ बी, ठीक है, तो जब ये 35 है तो ये भी हमारा 35 हो जाएगा, ठीक है। कोण ए ओ ए बी 35 डिग्री बरा और कोण क्या हो जाएगा ओ बी ए, ये भी हमारा 35 डिग्री हो जाएगा दोस्तों। तो दोनों मिलकर के कितना हो गया 70 डिग्री, 70 डिग्री। तो ये हमारा कितना हो जाएगा दोस्तों, तो त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री, तो कोण ए, ए ओ बी माइनस ये दोनों को जोड़ दिए तो ये 70 डिग्री, ठीक है। ए ओ बी, ए ओ बी, एक मिनट दोस्तों थोड़ा सा मिस्टेक हो रहा है कहीं, ये कोण, ठीक है, तो डायरेक्ट हम इसको घटाते हैं दोस्तों, ठीक है। त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री, तो ये दोनों कोण मिलकर के 70 डिग्री बन गया, ठीक है। तो 180 माइनस 70 बराबर कितना आ जाएगा, तो 110 डिग्री, ये 110 डिग्री आ गया दोस्तों, ये वाला बन गया 110 डिग्री का, ठीक है। और एक नियम हम बताए थे दोस्तों पीछे जो है आप लोगों को बताए थे कि केंद्र पर का कोण, ये केंद्र पर का कोण परिधि पर का कोण से दुगना होता है, यानी ये वाला जो है सो ये दुगना होता है, ठीक है, ये हम पीछे बताए हैं दोस्तों। तो सिर्फ कुछ भी नहीं करना दोस्तों, ए ए कोण ए सी बी बराबर 110 बटा दो, इसको काट दीजिएगा तो ये 55 डिग्री आ जाएगा दोस्तों। ये कोण जब भी इस तरह का रहेगा दो, दोस्तों तो केंद्र पर का कोण, ये कोण जो है, थोड़ा सा क्लियर करके आपको समझा रहा हूं, ये भी 35 हो गया दोस्तों, ठीक है। तीनों कोणों का योग 180, तो ये हमारा हो जाएगा 110। अब ये 110 हो जाएगा तो ये कोण जो होता है परिधि पर के कोण का दुगना होता है, ये वाला, ठीक है, केंद्र पर का कोण। तो जब ये 110 है तो ये कितना हो जाएगा, तो ये 55 हो जाएगा, यानी 110 बटा दो, यानी ये हो जाएगा 55 डिग्री दोस्तों, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। अब देखिए आठवें नंबर प्रश्न दोस्तों। अब बोल रहा है दी गई आकृति में वृत्त का केंद्र ओ है तथा कोण ए सी बी 40 डिग्री है, ये 40 डिग्री है, तो कोण ए ओ बी बराबर क्या होगा, ए ओ बी बराबर। तो अभी हम बताए दोस्तों कि वृत्त के केंद्र पर का कोण परिधि पर के कोण से दुगना होता है, तो जब ये 40 डिग्री है तो कितना हो जाएगा, ऑटोमेटिक है 80 डिग्री हो जाएगा। शॉर्ट में बता दे रहा हूं, ठीक है। तो आप ऐसे लिख सकते हैं कोण ए सी बी, ये सारे चीज जो है मैं फार्मूला में समझाया हूं दोस्तों, ठीक है। ए सी बी बराबर 40 डिग्री, ठीक है। तो कोण ए ओ बी दुगना होता है, कितना होता है, दुगना होता है, गुना होता है। यानी इस तरह से हम बोल सकते हैं कि वृत्त के केंद्र पर का कोण परिधि पर का कोण का दुगना होता है। चलिए थोड़ा सा हम लंबा लिख ही देते हैं ताकि आप लोग को समझने में आसान हो जाए। वृत्त के केंद्र पर का कोण पर का कोण परिधि पर बने कोण का पर बने कोण का कोण का दुगना होता है, दुगना होता है। यानी ये 40 डिग्री है तो ये 80 डिग्री हो जाएगा दोस्तों ऑटोमेटिक। तो सही आंसर क्या हो गया, तो डी नंबर हुआ दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। बस इतना ध्यान रखिएगा दोस्तों, जब भी इस तरह का रहे तो परिधि पर जो है सो अगर ये 40 डिग्री है, ये 80 डिग्री हो गया, ये 20 डिग्री है तो ये 40 डिग्री हो जाएगा। यानी केंद्र पर का कोण जो है सो दुगना होता है, परिधि पर के कोण का दुगना होता है। सारे के सारे चीज ये सब दोस्तों मैं फार्मूला में समझा चुका हूं, अगर आप लोग नहीं देखे होंगे तो देख लीजिए ताकि अच्छी तरह से समझ में आए। अब देखिए नौवें नंबर प्रश्न दोस्तों, नौवां नंबर प्रश्न है, दी गई आकृति त्रिभुज ए बी सी, ठीक है, ए बी सी तथा डी बी सी, डी ये डी बी सी, ठीक है, का परिवृत्त खींचा गया जो इस प्रकार है कि बी ए सी 50 है, बी ए सी यानी ये कोण 50 बता रहा है तथा डी बी सी 60 है, ये जो है ऐसे इधर ऐसे आया डी बी सी ये 60 है, तब कोण बी सी डी कितना होगा, बी सी डी यानी ये कोण कितना होगा, सो आपसे पूछ रहा है दोस्तों, ठीक है, बी सी डी। देखिए तो देखिए दोस्तों फार्मूला मैं समझाया था, क्या एक ही वृत्तखंड में बने दो कोण परस्पर समान होते हैं, यानी ये अगर 50 डिग्री है दोस्तों, ये हमारा 50 डिग्री है तो ये भी हमारा 50 डिग्री हो जाएगा, ठीक है, ये 50 डिग्री है तो ये भी हमारा 50 डिग्री हो जाएगा। अब हमसे पूछा है बी सी डी, तो बी सी थोड़ा सा क्लियर करता हूं, देखिए अभी अच्छी तरह समझ में आ जाएगा दोस्तों, ठीक है। तो हमसे पूछ रहा है दोस्तों बी सी डी, ये बी सी डी, ठीक है, यानी इस त्रिभुज में आ जाइए अब, तो ये हमारा पूछ रहा है दोस्तों, तो त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना होता है, तो 180 डिग्री। देखिए थोड़ा सा लंबा करके लिख देते, कोण बी ए सी बराबर कोण बी ए यानी ई कोण, ठीक है, ये 50 डिग्री जो लिखा हुआ है सो वाला। उसके बाद बी डी सी, कोण बी डी सी ये बराबर होता है, यानी ये 50 डिग्री है तो ये भी 50 डिग्री हो गया, ठीक है, यहां तक समझ में आ गया। अब त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री, त्रिभुज के तीनों कोणों का योग का योग 180 डिग्री होता है, कितना होता है, 180 डिग्री। अब आप इस त्रिभुज में आ जाइए दोस्तों, कहीं कुछ मत देखिए, आप यहां आ जाइए, देखिए हम बता रहे हैं। अब सिर्फ देखिए इस त्रिभुज को, ये त्रिभुज बन गया। अब त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है, तो ये जब 60 डिग्री है, ये 50 डिग्री है, ठीक है, तो ये हमारा 180 में ये घटा दीजिए 110, कितना आ जाएगा, 70 डिग्री ऑटोमेटिक आ जाएगा। तो चलिए थोड़ा सा हम लिख देते हैं, कोण डीबीसी, ठीक है, डीबीसी प्लस कोण बीडीसी, बीडीसी बराबर कितना हो, कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा 60 और ये हो जाएगा हमारा 50, कितना हो गया 110 डिग्री। ठीक है, यहाँ तक तो समझ में आ गया। अब त्रिभुज, अब हम निकालेंगे ये बी सी डी बराबर कोण बी सी डी बराबर, ठीक है, तो बी सी डी बराबर क्या हो जाएगा, त्रिभुज के तीनों कोणों को योग होता है ना 180 डिग्री, तो 180 डिग्री माइनस ये 110 घटा दीजिए तो हमारा आ गया 70 डिग्री दोस्तों। तो सही आंसर क्या हो गया, तो यहाँ आ गया कितना दोस्तों, तो 70 डिग्री आ गया। ठीक है, यही आपका आंसर हो गया। तो सही आंसर क्या हुआ, तो सी नंबर हुआ दोस्तों। बस इतना ध्यान रखिए, ठीक है। इस तरह जब भी कोण बनेगा परिधि पर तो ये जितना रहेगा उतना ये रहेगा दोस्तों। ठीक है, अब तो हम इसमें आ गए हैं। चलिए, तो त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री, तो 50 और 60 110, 180 में 110 घटा दीजिए तो ये 70 डिग्री आ गया। पेन उठाने की भी जरूरत नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए दसवें नंबर प्रश्न दोस्तों, दी गई आकृति में एक वृत्त का केंद्र ओ है तथा ओ ए सी 40 है, ये हमारा 40 है दोस्तों। ठीक है, जब ये 40 है तो पूछ रहा है बी ओ डी क्या होगा, B O D, B O D ये वाला क्या होगा दोस्तों, ये वाला पूछ रहा है दोस्तों। ठीक है, तो अब देखिए दोस्तों अभी उसी तरह का बना, ठीक है, ये भी परिधि पर बन रहा है, ये कोण हमारा परिधि पर बन रहा है, तो ये जब 40 डिग्री तो ये भी हमारा 40 डिग्री हो जाएगा, कितना हो जाएगा 40 डिग्री। ठीक है, और ये भुजा और ये भुजा बराबर होता है तो ये भी हमारा 40 डिग्री हो जाएगा। ठीक है, जब ये 40 डिग्री हो जाएगा तो यहां से यहां अगर हम खींचते हैं, यहां से यहां खींचते हैं, एक त्रिभुज बनाते हैं, तो पूछ रहा है बीओडी, बीओडी यानी ये वाला, ये वाला भाग दोस्तों। ठीक है, तो जब ये 40 हो गया, ये 40 हो गया, क्योंकि ये वाला और ये वाला दोनों भुजा बराबर होता है। ठीक है, ये कोण ये कोण बराबर होता है, तो ये 40 ये 40, तो ये कितना हो जाएगा, त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है। ठीक है, तो 180 में डायरेक्ट घटा दीजिए 80, ठीक है, तो कितना आ जाएगा 100 डिग्री दोस्तों। यही हमारा आंसर हो गया। तो सही आंसर क्या हो गया, तो बी नंबर दोस्तों। चलिए दोस्तों, अगर आप लोग को वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कर दें। चलिए कल मिलते हैं, थैंक यू।